दोस्तों, अगर बहुत सालों के बाद आपका कोई पुराना मित्र या फिर कोई पुराना दोस्त आपको फ़ोन करे, आपको मैसेज करे या फिर सोशल मीडिया पे वो आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश करे, तो बिल्कुल भी आपको खुश नहीं होना है यहाँ पे। उस मित्र को आपकी मित्रता की याद नहीं आई है, ना ही वो आपके पर्सनालिटी को लेकर आपको उसने याद किया है। यहाँ पे 100 परसेंट कन्फर्म है दोस्तों कि आपका जो वो मित्र है, जो इतने सालों बाद आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है या फिर आ, सोशल मीडिया पे आपसे नंबर मांग रहा है, और अगर ऑलरेडी नंबर था उसके पास, तो अगर वो आपको काफ़ी सालों बाद अगर वो मैसेज कर रहा है तो आपको बिल्कुल भी ये समझने में देर नहीं करनी चाहिए कि वो जो आपका मित्र है वो बंदे जोड़ने वाला काम करना शुरू कर चुका है और वो किसी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी मतलब कि एमएलएम के चक्कर में, चक्रव्यूह में वो फंस चुका है। और वो फंस चुका है, मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उसको पता है कि वो फंस चुका है, उसके पैसे डूब चुके हैं। लेकिन अब चूंकि उसने बहुत सारे सपनों, अपने सपनों को लेकर उसने उस कंपनी में ज्वाइन हुआ था, अपने बहुत सारे ड्रीम्स को लेकर जो है उस कंपनी में ज्वाइन हुआ था, अपना एक एक लग्जरी लाइफ, लग्जरी गाड़ी, बहुत सारे और भी अलग-अलग जो है यहाँ पे बेनिफिट्स को अपने वो दिमाग में, दिलो जां में वो सपने संजोकर वो ज्वाइन हुआ था, वो सपना उसका टूट चुका है। और जो उसने पैकेजिंग, मतलब जो उस कंपनी का पैकेज लेने के लिए जो अपने पैसे फंसाए हैं, ठीक है, आ, घर से चुरा कर या फिर अपने ट्यूशन के, कोचिंग के फीस का पैसा बचाकर, ठीक है, या फिर दोस्तों से उधार लेकर उसने जो पैसे लगाकर उस कंपनी के प्रोडक्ट्स जो खरीदे थे, अब उसको अपने पैसे जो है वसूल करने के लिए से जो फंसे हैं उस नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी में, जिस फ्रॉड का, जिस स्कैम का वो हिस्सा बनकर अपने पैसे गंवा चुका है, अपने उन पैसों को वसूली करने के लिए, अपने उस नुकसान की भरपाई के लिए वो आपको जो है मोहरा बनाने की यहाँ पे पूरी पूरी तरीके से षड्यंत्र रचेगा, आपको अपनी बातों में फंसाएगा।
अपने पैसे वो अब आप
और जो उसको ट्रेनिंग दिया गया था शुरू में, ठीक है, जिस बंदे ने उसको फंसाया था और उसने जिस टाइप का जो ट्रेनिंग लिया था उसको फंसाने के लिए, अब वही जो वो ट्रेनिंग अब उसने जो लिया है, अब वो आपके ऊपर आजमाएगा, आपका माइंड वॉश करेगा, आपकी जेब पे उसकी नज़र होगी और वो किसी भी तरीके से जो है आपको कन्विंस करने का कोशिश करेगा कि हमारी जो कंपनी है यहाँ पे जो है तुम्हारे सभी सपने पूरे हो जाएंगे। तुम जो आ, तुमने जिस टाइप का अपना लाइफ को सोचा था कि मुझे अपना लाइफ को जीना है, आ, मुझे कैसा कैसा लग्जरी गाड़ी चाहिए या फिर तमाम विदेश यात्रा, ठीक है, या फिर मुंबई में फोर बी एच के का फ्लैट शाहरुख खान के मन्नत के जस्ट बगल में, जहाँ से तुम रात को कूद कर सीढ़ी लगा के शाहरुख खान के यहाँ जा सकते हो सेल्फी वगैरह लेने। तो ये तुम्हारे सपने तभी पूरे हो सकते हैं भाई जब तुम अपना जॉब, जो तुम कहीं अगर अच्छी जगह पे जॉब कर रहे हो उसको छोड़कर तुम हमारी कंपनी में ज्वाइन हो जाओ और यहाँ पे कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे तुमको मेहनत करनी है, आ, सिस्टम को फॉलो करना है, ठीक है, यहाँ पे तुमको एक तरीके से लर्निंग एजुकेशन लेना है और बस हो गया तुम्हारा लाइफ सेट।
तो उसके बाद जो है तुम्हें किसी प्रकार का कोई टेंशन नहीं रहेगा, तुमको जो है सोते सोते पैसे आएंगे। और ये दो चार लोगों का एग्जाम्पल देंगे, इनको मोबाइल में स्क्रीनशॉट्स होते हैं बेसिकली, ये कहीं से फर्जी जो है एडिटिंग करके स्क्रीनशॉट्स वगैरह कहीं से हासिल कर लेते हैं। और आ, वो तो एडिटिंग फ़ोटोशॉप पे दो मिनट का काम होता है जहाँ पे ये सब एडिट हो जाता है। और वहाँ पे आप मतलब आ, एक टेनू शर्मा है उनका पे आउट, कोई फलाना सर हैं उनका पे आउट। देखो ये लोग क्या है ना कि सैलरी नहीं बोलते हैं कभी भी। सैलरी नॉर्मली क्या होता है, अगर किसी भी प्रोफेशन में हो तो वहाँ सैलरी होता है, और या, लेकिन यहाँ पे क्या है, पे आउट होता है। डिफरेंस समझो मित्रों, यहाँ पे क्या होता है। सैलरी मतलब क्या होता है कि एक फिक्स, आपको एक फिक्स अमाउंट दिया जाएगा, आप उस कंपनी में ज्वाइन हैं, आप उस कंपनी के एम्प्लॉई हैं, तो आपका भाई लाइफ में पैसों की तो ज़रूरत होगी ना, आपको अपने घर का किराया देना है, अपने बाइक वगैरह का ईएमआई पे करने है, तो आप कहाँ से दोगे, बच्चों की स्कूल फ़ी वगैरह ये सब। तो इसके लिए तो कंपनी जिम्मेदारी लेगी ना, आप कंपनी के ऊपर आप डिपेंडेंट हो तो कंपनी आपकी जिम्मेदारी लेगी, तो वो आपको एक फिक्स सैलरी देती है। ठीक है, भले उस कंपनी का काम हो ना हो, वो घाटे में जाए, लेकिन आपकी उतनी सैलरी आएगी। अगर आप कुछ अच्छा परफॉर्म करते हैं तो आपको जो है एक्स्ट्रा बेनिफिट्स लाइक पर्क्स या फिर इंसेंटिव्स मिल जाते हैं जो आपके सीटीसी में काउंट होते हैं। मतलब ये कि अगर कंपनी का बिजनेस नहीं भी चल रहा है तो वो आपको सैलरी देगी, मतलब आपका ज़िंदगी सही तरीके से चलेगा। लेकिन वही पे आउट का मतलब क्या होता है, अगर आप अंग्रेजी डिक्शनरी में जाएंगे और आप देखेंगे पे आउट, पे आउट का मतलब होता है एक मुश्त धन राशि। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, एक मुश्त धन राशि। इसका मतलब हुआ कि वो सारा का सारा पैसा एक मुश्त आपको दिया गया जो आपने काम किया, उसके बाद जिम्मेदारी खत्म। जिस बंदे ने, जिस पार्टी ने आपको पैसा दिया है, वो आपके, आपका जितना आपने अभी तक काम किया है उसके ऊपर आपको पैसे दे दिए गए हैं, अब उनकी कोई जिम्मेदारी आपके ऊपर नहीं बनती है। या मतलब ये जैसे देख, आपने देखा होगा कि जब आप किसी का, कि, किसी की डेथ वगैरह हो जाती है तो उसका जो भी नॉमिनी होता है उसको पे आउट, उसका इंश्योरेंस पे आउट दे दिया जाता है, भाई कहानी खत्म, अब तुमको कुछ नहीं मिलेगा, सारा पे आउट तुमको एक बार में मिल गया। तो ठीक उसी तरीके से जितने भी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनियां होती है, यहाँ पे कहीं भी आपको सैलरी नहीं दी जाती है, सैलरी देगी भी नहीं, उनकी उतनी औकात भी नहीं होती है। बेसिकली मैं बताऊं तो ये छोटी-छोटी कंपनियां होती हैं जो किसी घर में, किसी के गोदाम में चल रही होती हैं, तो उनका बजट उतना नहीं होता है। और सैलरी देने के लिए गवर्नमेंट का बहुत सारे रूल्स और रेगुलेशंस हैं, ठीक है, उसके नीचे उसको आना पड़ेगा, उसको लेबर लॉ फॉलो करना पड़ेगा, उसको पीएफ कटवाना पड़ेगा, इंश्योरेंस देना पड़ेगा, मेडिकल फैसिलिटी देना पड़ेगा। तो वो तो ये सब बियर नहीं कर सकता ना, वो सब कहाँ से देगा तो? क्योंकि यहाँ पे क्या है कि ना वो एम्प्लॉयज़ नहीं, वो लेबर रख रहे हैं।
वो लेबर रख रहे हैं ना, तो जैसे कि हम लोग क्या है, अगर हमें अपना घर बनवाना है तो थोड़ी हम कोई परमानेंट एम्प्लॉय रख लेते हैं कि भैया आप तुमको रेंट दे रहे हैं, सॉरी तुमको हम सैलरी दे रहे हैं तो मेरा घर बनाओ। नहीं, हम रख, हम दिहाड़ी, जो दिहाड़ी मजदूर होते हैं उनको लाते हैं अपने यहाँ कि हाँ भाई आज इतने ईंटा ढोना है, डेली का 500 के हिसाब से उसको पे आउट देकर भगा देते हैं। जब हमारा घर कंप्लीट हो जाएगा तो भगा देंगे। क्यों? क्योंकि वो लेबर है, हमने उसे अपना काम करवाने के लिए रखा है, ठीक है, उसको कोई सैलरी नहीं देना है क्योंकि वो हमारा एम्प्लॉय नहीं है। तो ठीक उसी तरीके से जो छोटी छोटी कंपनियां होती हैं ये लेबर रखते हैं, मजदूर रखते हैं, और स्पेशली इनके निशाने पे जो है अनपढ़ गवार या फिर जो कम पढ़े लिखे होते हैं, है ना, या फिर मिडिल क्लास के वैसे स्टूडेंट्स जिनके सपने बहुत बड़े बड़े हैं, ठीक है, तो ये स्पेशली उनको टारगेट करके उनका माइंड वॉश कर देते हैं, ठीक है। स्पेशली अपने बिहार साइड में ज़्यादा हो रहा है, गांव वगैरह में, जहाँ पे जो है आप जानते ही है कि वहाँ इलिटरेसी रेट कितना है अपने बिहार में, और वहाँ पे गरीबी भी बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे में वहाँ के लोगों को माइंड वॉश करना बहुत ईजी है। और स्पेशली जो RCM हो गया, वेस्टिज हो गया, इन लोगों ने अपना तमाम जो है गांव वगैरह में अपना पूरा नेटवर्क फैला दिया है कि वहाँ के लोगों को पकड़ पकड़ के लाओ, उनका माइंड वॉश करो और जो कुछ बचे खुसे पैसे हैं उनके पास वो भी लूट के उनको टाटा बाय बाय कर दो। तो जैसे कि मैंने आपको बोला कि ये एमएलएम में क्या होता है कि यहाँ पे आप पे आउट्स दिए जाते हैं एक मुश्त राशि, मतलब कि सैलरी का कनेक्शन खत्म। तो आप आपने पूरा पिछले महीने जितने का काम किया आपको उतना जो है उसके ऊपर आपको बयाना, आपके उसके ऊपर जो है आपको आ, कमीशन दे के काम खत्म। मतलब कि आपने जितना पूरा महीना जो आप कंपनी के मालिक के नीचे जो आप काम कर रहे हैं, जो आपके कंपनी का बॉस है, जो मालिक है, ठीक है, तो आपने उसके जितने प्रोडक्ट सेल किए, ठीक है, आपने मतलब जितने बंदों को फंसाया, क्योंकि फंसाने से पैसे नहीं मिलते, ये बात आप याद रख लेना। किसी भी एमएलएम में केवल अपना नेटवर्क बढ़ाने से वो नहीं होता, पैसे नहीं मिलते। आपको बंदों को ज्वाइन करवाने से पैसे नहीं मिलते। जो कंपनी का ओनर है उसको क्या मतलब है कि आप कितना लोगों से मिल रहे हो, आप फील्ड में कितनी मेहनत कर रहे हो, आप कितना ज़्यादा लेबोरियस हो, कितना ज़्यादा आप हार्ड वर्किंग हो, कितने बंदों को आपने ज्वाइन करवाया, नथिंग लाइक that. जो कंपनी का ओनर है वो तो आपको पहचानता भी नहीं है, वो आपको पहचानता है आपके आईडी के नाम से, जो उसके पास सारा रिपोर्ट जाता है कंप्यूटर पे, ठीक है। जैसे फलाना, अगर आपका नाम, जैसे कुछ भी मान लेते हैं, आपका नाम राहुल है, तो राहुल ने फील्ड में कितना काम किया, क्या किया, क्या कितने बंदों से मिला, क्या प्रोस्पेक्टिंग किया, तो कंपनी का जो ऑनर है वो तो आराम से अपना हेड ऑफिस में बैठा हुआ है एसी में, उसको क्या पता कि धूप में कौन घूम रहा है। और वैसे राहुल तो पचासों हो सकते हैं, राहुल नाम बहुत कॉमन है। तो हर बंदे का एक आईडी होता है, आईडी जब वो अपना आधार का आधार वाधार दे के अपना एक आईडी बना लेता है, तो हर एक बंदे, जैसे हम लोग का स्कूल में क्या होता है ना कि हर बंदे का एक रोल नंबर होता है, रोल नंबर से पहचाने जाते हैं। तो एमएलएम में क्या है कि आईडी से पहचाने जाते हैं। अब वहाँ पे वो ट्रैक करता है कि कौन सा आईडी का बंदा कितना जो है मेरा माल बेच रहा है।
मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो कंपनी का जो ऑनर है वो वहाँ से ट्रैक करता है कि किस किस आईडी के थ्रू मेरा कितने का सेल हुआ, वो बंदा कितना मेहनत कर रहा है, क्या कर रहा है, हमको उसको उससे क्या मतलब है। वो बस देखता है कि अरे भाई ये तो अच्छा सेल कर रहा है, ये तो अच्छा सेल्समैन है, ठीक है। तो अगर उसने मेरा पाँच हज़ार का सामान सेल किया बंदों को फंसा फंसा के, तो चलो मैं ठीक है उसको पचास रुपये दे देता हूँ, कमीशन दे देता हूँ उसको, उसको पे आउट दे दिया पचास रुपये का। और उसको ये बोला कि भाई अगर तुम्हें अपना सपना पूरा करना है ना तो तुम और मेहनत करो, इस महीने पाँच हज़ार का माल बेचा है मेरा, अगले महीने पचास हज़ार का माल बेचो, तो इस महीने तुमको पचास रुपये मैंने पे आउट दिए हैं, अगले महीने तुझे पाँच हज़ार का पे आउट मिलेगा। यहाँ से तू अपने सपने पूरे कर सकता है। यहाँ पे उसके घर से क्या जा रहा है, तुम उसका माल बेच रहे हो तो वो तुम्हारे पैसे तुमको लौटा रहा है। तुमने अगले महीने अगर पाँच लाख का बाई the way तुम्हारा पॉसिबल तो है नहीं, लेकिन फिर भी अगर तुमने अगले महीने पाँच लाख का माल सेल कर दिया तो कंपनी के ओनर का क्या जा रहा है, वो तुमको पचास हज़ार रुपये ऐसे ही दे देगा। तो जो लोग बोलते हैं ना कि एमएलएम में पैसे आते हैं रियल में, वास्तव में, वो यही ऐसे मजदूर लोग होते हैं जो अपने मालिक के लिए गधों की तरह काम करते हैं। अब जाहिर सी बात है कोई गधा अगर बहुत ज़्यादा मेहनत करेगा ना तो उसका मालिक उस पर ऐसे ही खुश रहेगा, उसको दो ढाई किलो चना ज़्यादा खिला देगा कि चलो भाई ठीक है, मेहनत कर रहा है बंदा, ज़्यादा कपड़े ढो रहा है, मेहनत ईंटें ज़्यादा ढो रहा है, उससे मैं ज़्यादा काम करवाऊंगा। तो जो ये बोलते हैं ना कि एमएलएम में पैसे आते हैं, तो वो पैसे उसी बात के आ रहे हैं भाई, जो तुमने अपने ऑनर का जो <clears throat> उसके लिए जो तुम मेहनत कर रहे हो ना, उसका जो प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, उसी का जो गरीबों से जो तुम पैसा लूट कर उसको उसकी जेब में डाल रहे हो, वो उन्हीं पैसों से तुम्हारी जेब में डाल रहा है। देखो कैसे काम करता है, ये कंपनी का मालिक हुआ, ठीक है, और ये, आ, ये हुआ कोई फ्रॉड बंदा और मैं हुआ उसका दोस्त। तो क्या करेगा ये जो फ्रॉड, ये कंपनी के मालिक के नीचे फ्रॉड बंदा काम कर रहा है एज अ लेबर, तो ये अपने दोस्त को फंसाएगा, उसको प्रोडक्ट बेचेगा, उसका दोस्त पैसे देगा कहाँ पे, कंपनी के मालिक के जेब में, और फिर उस, उस पैसे से कंपनी का जो मालिक है इसकी जेब में डालेगा। तो एक तरीके से ट्रायंगल बन जाता है पैसे का, ठीक है। तो एक मोटा मुनाफा जाएगा कंपनी के ओनर के पास और एक छोटा सा अमाउंट जो है लेबर वाला अमाउंट कमीशन वो जाएगा इस बंदे के पास जो ये फ्रॉड किया है, जो किसी को जोड़ा है। तो गाइज ये था एक पूरा ट्रायंगल, ये था पूरा स्कैम, ये था पूरा फ्रॉड जो कि एमएलएम में चल रहा है गांव-गांव में, या फिर जो भी आपको फंसाने की कोशिश करता है एमएलएम के अंदर। तो इस तरीके से पूरा नेटवर्क चलता है, पूरा स्कैम चलता है। तो जो लोग बोलते हैं ना कि इसमें पैसे आते हैं रियल में, तो मैंने एग्जाम्पल दे दिया, वही है। मैं तो बोलता हूँ कि मैं भी तो, मैं भी तुम्हें पाँच लाख रुपए दूंगा हर महीने, मैं दावा करता हूँ, आओ मेरे यहाँ, तुम काम करो मेरे लिए, मैं हर महीने तुमसे पचास लाख का काम करवाऊंगा, तुम करो, मैं तो मैं तुम्हें स्टाम्प पेपर पे लिख के दूंगा।
मैं तुम्हें स्टाम्प पेपर पे लिख के दूंगा भाई कि तुम यहाँ से तुमको पाँच लाख रुपए मंथली पे आउट दूंगा, लेकिन कंडीशन ये है कि तुम्हें पचास लाख का मेरा प्रोडक्ट सेल करना होगा। करो, सेल करो, मेरा बिजनेस बढ़ेगा, मेरा टर्नओवर बढ़ेगा, तुम्हारा क्या जाए, तो तुम जो तुम पैसे मार्केट से उठा के ला रहे हो मैं उसी में से तुमको दे दूंगा, that's it. तो गाइज ये था पूरा एमएलएम का स्कैम। अगर आपका भी कोई दोस्त, आपका भी कोई मित्र, आपका भी कोई जानने पहचानने वाला अगर इन चक्रों में फंस चुका है और वो आपको फंसाने की कोशिश कर रहा है, तो आप समझ जाएं कि उसका माइंड वॉश हो चुका है, उसको उसके हाल पे छोड़ दें, वो पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका है। सो गाइज अगर आप हमारे चैनल it's Dpk पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिएगा, ताकि अगली बार जब मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना कर सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद।